वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे न्यू आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसे बेहितरिन टिप्स और ट्रिक्स जो आपकी डेली रूटिन लाइफ को बनाने वाले हैं बहुत ही आसान तो चलिए बढ़ते हैं हमारे पहले ट्रिक की तरफ इस तरह का ओईल ग्रीशिं करने का ब्रश हम सब की किचन में होता है जि आप हम इसे यूज करते हैं तो ये बार-बार निकल करके गिर जाता है तो आप क्या करेंगे ब्रश को फैंक देंगे लेकिन नहीं ये वीडियो देखने के बाद आप अपने ब्रश को बिल्कुल भी नहीं फैंकेंगे फूड को पैक करने के लिए ऐल्मिनियम फोईल सब के घर में होता है इस एल्मिनियम फोईल के एक छोटे सी पीस को कट करके हमें इसे बार-बार फोल्ड करते हुए ब्रश के अगले टिप के जो साइज है उसके अकोर्डिंग हमें एक छोटी सी पैडिंग त्यार करनी है और इस पैड को हम ब्रश के अगले टिप वाले कर दीजिए और फिर इसके बाद जो ब्रश की कैपिंग है उसे वापिस से हैंडल के ऊपर लगा दें ब्रश बिल्कुल फेटन फाइन हो जाएगा आपका जो भी नीला डाला बिमार सा ब्रश था वो भी बढ़िया से काम करेगा इसका टीप वाला पोर्शन काफी टाइट हो अब आप इससे जब ग्रेसिंग करेंगे तो यह बिल्कुल भी बाहर की तरफ नहीं गेरेगा हो गया ना बिल्कुल नहीं जैसा ब्रश तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स टिप की तरफ मार्किट से ग्रोसरी का समान हम इस तरह के पॉली बैग में लेकर के आते हैं अबर हम इन पॉली बैग को ही कंटेनर में चेंज कर दें तो कैसा रहेगा हमारा फूड आइटम भी इदर उदर वेस नहीं होगा गिरेगा भी नहीं तो इसके लिए हम क्या करेंगे इस तरह का खाली वाटर बोटल लेंगे और उसका उपर का जो कैप वाला पॉर्शन है उ धकन हटा करके हम इसको पॉली बैग के अंदर अच्छी तरह से फिक्स कर देंगे ये देखिए इस तरह से पॉली बैग के दोनों उपर के हैंडल को हम इस धकन के नीचे वाले पॉर्शन में से बाहर निकाल लेंगे और ये देखिए ये इस तरह से बिलकुल कंटेनर की तर इसी तरह से washing powder की packing को भी आप container में change कर सकते हैं washing powder की उपर के tip को आप cap के size के according कट कर लें और cap को उसमें fix कर दें और उपर से इसे अच्छी तरह से rubber लगा करके fix कर दें ताकि यह बार बार बाहर की तरफ नहीं गिरें हो गया ना बिल्कुल container के जैसे ही आप इसमें से जितना भी आपको washing powder चाहिए आप उसमें से निकाले और फिर से इसके ढखकन लगा के से बन कर दें इस तरह से washing powder आपका इधर उधर गिरेगा भी नहीं और फैलेगा भी नहीं तो चलिए बढ़ते हैं हमारे next tip की तरफ कई बार क्या होता है हम kitchen में काम कर रहे होते हैं और हमें किसी recipe का video देखना होता है या हमारे किसी अपने का video call आता है तो हम इस वज़े से call attend नहीं कर पाते हैं कि phone को कहां टिका करके रखें तो ऐसे में हम अपने घर के जुगार से ही काम चला सकते हैं जैसे आपके पास अगर कोई पूराना टेप रोल पड़ा हो इस तरह का टेप वाला रोल पड़ा हो या टेप है भी उसमें लगा हुआ तो भी आप उसे इस तरह से mobile stand की तरह यूज़ कर सकते हैं है ना ये भी बहुत बढ़िया सा जुगार फ्री का नेक्स्ट टिप है अद्रक के लिए जब हम जादा quantity में अद्रक लेकर आते हैं तो इसे हमें store करके रखने में problem आती है या तो हम इसे grind करके store करते हैं grind करने से क्या होता है जो अद्रक में एक fragrance होती है जो freshness और जो एक इसका aroma होता है वो नहीं रहता है इसमें टेस्ट भी change हो जाता है इसको grind करके रखने से तो हम क्या करेंगे अद्रक को अच्छी तरह से धो करके पोंच करके और पांच साथ मिनट आप इसे धूप लगा लें और इस तरह के poly bag में आप इस अद्रक को store कर लें अगर आपके पास zip lock bag है तो और भी अच्छी बात है मैं यहाँ पर normal poly bag ले रही हूँ इसमें हम अद्रक को पुरा डाल देंगे और अच्छी तरह से उपर से इसे एक रवर्ड से कसके tightly इसे पुरा pack कर देंगे और फिर इसे आप उपर freezer में रखें नीचे normal freeze में नहीं रखना है उपर freezer में रखें आप इसे और जब भी आपको अद्रक चाहिए हो आप इसमें से उतना अद्रक बाहर निकाले आपको 5-10 मिनट उसे रख करके छोड़ देना है या फिर आप उसमें गरम पानी डाल देंगे तब भी वो normal temperature पर आ जाएगी और आप उसे use कर सकते हैं है ना बहुत बढ़िया tip फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा और हाँ अगर आपके पास भी इस तरह की कोई trips या tricks idea है तो आप नीचे comment box में मेरे साथ उन्हें share कर सकते हैं मैं उन पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी information पहुंचा पाएं लोगों के लिए ये helpful हो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए tips and tricks के साथ